दोस्तों, आज हम अपने इस वीडियो में बात करेंगे कि CBI क्या है, उसका गठन कब हुआ था और किस कानून के तहत उसके पास शक्तियाँ और अधिकार आते हैं। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो अभी के अभी SCBI कर लीजिए, क्योंकि मैं ऐसे INFORMATIVE VIDEOS आपके लिए हमेशा लेकर आता रहता हूँ। तो आइए दोस्तों, हम बात करते हैं। CBI को Central Bureau of Investigation कहा जाता है और इसका गठन 1 अप्रैल उन्नीस यानी 1963 में हुआ था। इसे देश की सबसे बड़ी जांच एजेंसी भी कहा जाता है। और CBI जिस कानून के अंतर्गत काम करती है वो है Delhi special police establishment act 1946, जो CBI की कार्यप्रणाली को डिसाइड करता है। और CBI में दो तरह के विंग होते हैं, एक होता है सामान्य विंग जो सामान्य अपराधों को सामान्य अपराधों की जांच करते हैं, और एक होता है आर्थिक विंग जो आर्थिक मामलों से जुड़े अपराधों की जांच करते हैं। और अगर मैं मामलों की बात करूँ तो जो CBI है वो करप्शन से जुड़े मामलों की जांच कर सकती है। इकोनॉमिक क्राइम्स लाइक बैंक के जो फ्रॉड हैं, बड़ी-बड़ी कंपनियां जो फ्रॉड कर रही हैं जहां पर पब्लिक का पैसा इन्वॉल्व है, इन मामलों की जांच कर सकती है। ये आर्थिक मामले हैं, आर्थिक मामलों से जुड़े मामलों की जांच CBI कर सकती है। और जो है आपके serious crimes like bomb blast, terrorism, mafia underworld से जुड़े मामलों की जांच जो है CBI कर सकती है। और अगर किसी राज्य सरकार को लगता है कि किसी पर्टिकुलर मामले यानी कोई मामला अगर गंभीर है, उसके लिए CBI की जांच बहुत ही ज़रूरी है, तो वो राज्य सरकार केंद्र सरकार से रिक्वेस्ट कर सकती है कि इस पर्टिकुलर मामले की जांच CBI द्वारा करवाई जाए। जैसा कि हम sushant singh rajput के केस में देख रहे हैं कि बिहार सरकार ने CBI जांच के लिए केंद्र सरकार को रिक्वेस्ट की है। तो अब आप ये प्रोसेस समझ गए होंगे कि पहले राज्य सरकार जो है वो केंद्र सरकार को एक कोई मैटर है वो रिकमेंड करेगी जिसमें CBI की जांच होनी चाहिए, और केंद्र सरकार फिर उस मैटर के लिए CBI को अप्रूवल देगी कि आप इस मैटर में जाके जांच कीजिए। तो ये जो चेन है ये आपको समझ आ गई होगी। यहाँ पर मैं आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ बताना चाहूँगा कि किसी भी मामले को केंद्र सरकार को रिकमेंड करने के बाद राज्य सरकार को Delhi special police establishment act 1946 के सेक्शन 6 के अकॉर्डिंग सहमति की सूचना को जारी करना होता है, और यही सेक्शन 5 के अकॉर्डिंग केंद्र सरकार को भी सहमति की सूचना को जारी करना होता है कि जिस मैटर को CBI को रिकमेंड किया जा रहा है। और यहाँ पर एक बात और मैं आपको इम्पोर्टेंट बताना चाहूँगा कि हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट जो है किसी भी मामले की जांच के लिए CBI को ऑर्डर कर सकती हैं, उसमें केंद्र सरकार के अप्रूवल की कोई भी ज़रूरत नहीं है। और दूसरी चीज़ जो मैं आपको बता दूंगा वो ये है कि करप्शन से जुड़े मामलों की जांच के लिए CBI को केंद्र सरकार के अप्रूवल की ज़रूरत नहीं है। अगर उसमें जो करप्टेड ऑफिसर्स हैं वो ज्वाइंट सेक्रेटरी और या उसके ऊपर के हैं तो उन मामलों में केवल जो है CBI को केंद्र सरकार के अप्रूवल की ज़रूरत पड़ेगी।
तो दोस्तों, अगर आपको इस वीडियो के रिगार्डिंग कोई भी क्वेरी है, कुछ भी क्वेश्चंस है या आपके कुछ कमेंट्स हैं, वो आप नीचे मेंशन कर सकते हैं और मुझे बड़ी खुशी होगी कि अगर आपके कमेंट्स का मैं आंसर दूं। और अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इसको शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। Thank you.